आप सब का बहुत-बहुत स्वागत साथियों इंडिया गठबंदन अपना पहला चुनाव लड़ने जा रहा है पहला मैच खेलने जा रहा है 18 जनवरी को होने वाला चंदीगण मेर चुनाव कोई आम चुनाव नहीं है ये इस देश की राजनीती की तकदीर, तस्वीर, दशा और दिशा बदलने वाला चुनाव है और ये चुनाव हमारा मानना है कि आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव की नीव रखेगा इंडिया गठबंदन बतोर गठबंदन पहली बार चुनाव के रण के मैदान में भाजपा का सामना करने जाना है और ये चुनाव इंडिया बनाम भाजपा के पहले मैच के पहले चुनाव के नाम से जाना जाएगा हमारा ये मानना है कि इंडिया गठबंदन पूरी मजबूती से चंदिगंड मेर चुनाव लड़ेगा और एक एतिहासिक निरनायक जीत दर्च कराएगा आप इस आम चुनाव इस चंदिगंड मेर चुनाव को कोई साधारन आम चुनाव मत मानिये ये एक ऐसा चुनाव है जिसमें पहली बार मुकाबला सीधा इंडिया बनाम भाजपा होने जा रहा है और हमारा ये मानना है कि जीत दर्च कराने के बाद इंडिया गटबंदन का ये जीत रूपी रत चंदिगंड तक ही सीमित नहीं रहेगा ये कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी और मनिपूर से लेकर मुंबई तक जाएगा जब-जब टीम इंडिया का सामना देश की दुनिया की किसी भी टीम से हुआ हमेशा भारतवासियों ने टीम इंडिया को जिताया हमारा ये मानना है कि 18 जन्वरी के चंदिगंड चुनाव में भी भारतवासियों एक जुठ होकर इंडिया को जिताएंगे और इस चुनाव के उपरांत स्कोर कार्ड होगा इंडिया एक भाजपा शून ने हमारा ये मानना है कि इंडिया गटबंदन की 18 जन्वरी को होने वाली क्लीन स्वीप के बाद ये एक 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए आगाज होगा इंडिया गटबंदन का भाजपा से पहला मुकाबला जो 18 जन्वरी को होने जा रहा है ये 2024 के लोकसभा चुनावों का आगाज होगा कर्टन रेजर होगा और ये एक टोन सेट करेगा कि आने वाले जो भी चुनावी मुकाबले होंगे इंडिया बनाम भाजपा उसके क्या नतीजे होंगे मेरा ये मानना है कि ये एक और बड़ी चीज साबित करेगा वो ये है कि जब इंडिया गटबंदन मिलकर चुनाव लड़ता है तो एक और एक दो नहीं एक और एक ग्यारा होता है ये चंदी गट का 18 जनवरी का चुनाव सिथ करेगा और इसके संदेश इसका मेसेज जो जीत का इंडिया गटबंदन की जाए उसकी एक आस लुगों के मन में जगाएगा कि अगर इंडिया गटबंदन एक जुट होके चुनाव लड़ता है तो इंडिया गटबंदन ही वो चुनाव जीतता है और इंडिया से जो जो टकराएगा वो चूर-चूर हो जाएगा ये मेसेज इस चुनावों से राजशाहत है उससे चंदिगट के लोगों को चुटकारा मिलेगा इंडिया गटबंदन वो चुटकारा दिलाएगा और 2024 में केंद्र में बैठी तानाशा और निकम्मी भाजपा सरकार से भी देश की जनता को इंडिया गटबंदन ही चुटकारा दिलवाएगा तो आने व चुनावी फाइट जो भाजपा से 18 जन्वरी को होने जा रही है ये 2024 के चुनाव का आगास करेंगी इसके संदर्ब में कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं देखिए इंडिया गटबंदन एक ऐसा गटबंदन है जिसमें देश की तमाम पार्टीओं ने राजनेतिक दलों ने राजनिताओं ने अपनी व्यक्तिगत महत्वकांशा और अपनी व्यक्तिगत मदभेद, मनभेद दरकिनार करकर साथ आने का फैसला लिया देशित में फ अटवारा कौनसे राज्यों में होगा, कौनसे में नहीं होगा, कौनसे राज्यों में रन्नीती के तहट साथ आखर लड़ा जाएगा, और कौनसे राज्यों में रन्नीती के तहट भिन-भिन प्रकार से लड़ा जाएगा, ये फैसला, seat sharing की जब पूरी बाचीत है, वो समात् जाएगा, आज seat sharing पर non-stop regular commentary करना उचित नहीं है, मैंने पहले भी कहाता कि जैसे cricket match में आप देखते हैं कि ball by ball commentary होती है, seat sharing की बातचीत में, समभाद में इस प्रकार से ball by ball commentary नहीं हो सकती, वो संभव नहीं है, लेकिन जैसे ही कोई महत्वपून फैसला लिया जाएगा, उसकी जानकारी अवश्य आप सबसे साजा करेंगे, but is this outcome of Mr. Arvind Kejewal's meeting with Rahul Gandhi and Malika Arjun Khargey at Mr. Khargey's residence? देखे, मेरे नेता और दिली के मुख्यमंत्री आदर्नी अर्विन केजरिवाल जी की एक बहुत ही महत्वपून बैठक, Congress के राष्टी अधियक्ष मलिका अर्जुन Khargey साप और Congress Party के बड़े नेता राहुल गांदी जी के साथ हुई, बैठक बहुत ही महत्वपून है, उ और साथ आकर चुनाव लड़ने का जो संकल्प है, वो और मजबूत हुआ, मेरा अपना ये मानना है कि अगर इंडिया गटबंदन की पार्टियां और खास करके ये दो पार्टियां साथ आती हैं, तो भाजपा के लिए एक और एक दो नहीं, एक और एक ग्यारा का, जो हमा मारी ताकत है वो एक और एक ग्यारा हो जाएगी, उसका सामना भाजपा को करना पड़ेगा, मेर आमादमी पार्टी का और दो डेप्टी मेर, सीनियर और डेप्टी मेर वो कॉंक्रिस के, तरा सुन्दर कांट करने जा रहे हैं कोई जिल्दी में, बस में OEC ने बड़ी आप टिपनी करी वो उसको मुबारक, जैसा कि मैंने कहा कोई शक्स कोई टिपनी कर रहा है, उस पर मैं टिपनी करूँ, मैं इन सारी चीजों से बचता हूँ, मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि अर्विंद केजरिवाल जी, प्रभु श्री राम के परम भगत हैं, और वे अपने जीवन का कोई भी बड़ा काम है, या कोई नए काम की शुरुवात करते हैं, तो बजरंग बली के और प्रभु श्री राम के चर्णों की धूल अपने माथे पर लगा के करते हैं, उन्होंने दिल्ली में श्रवन कुमा आप से लेकर अजमेर दर्गा शरीफ तक हर जगा मत्था टकवाया, वहाँ पर उनके दर्शन करवाये, और मैं किसी अन्य नेता द्वारा अर्विंद केजरिवाल जी पर लगाये गई आरोप या इस पर टिपड़ी करना उचित नहीं समझता, मुझे नहीं लगता कि हमें क मैंने जो जवाब देना था, मैंने दे दिया इस विशे पर, मुझे ऐसी कोई जानकारी नहीं है, और जैसे ही कोई जानकारी आईगे आपको बताएंगे, जब आएगा तो आपको बताएंगे, उस पर भी वकीलों से चर्चा हो रही है, आपको अठारा तारीके और करीब आ चानकारी नहीं है, उस अठार तेन G violence परताट बताएंगे य।… कर दो कर दो कि दिनो पॉवर्चित दूट इंग है अीजिया से विए अ अजान अलिफ ने टुछित जारे सिर्ट टूपाइश ने थो प्रेद ऴिधिया प्रिवार्ब चीफ मिनिस्टर देली मिस्टर केज डिवाल and the Congress President Shri Malika Arjun Kargayji and senior Congress leader Shri Rahul Gandhiji was a meeting that was very very significant it has further strengthened our collective resolve to save India and to come together to ensure the departure of a incompetent corrupt and dictatorial regime led by the BJP that's the only thing that I'd like to say vis-a-vis that meeting thank you so much you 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 you